स्वागत है, स्वागत है, स्वागत है आप सभी का। स्वागत करता हूं मैं तहे दिल से आपके पसंदीदा digital learning platform that is Commerce Easily पे। आप जुड़े हैं मेरे साथ अपने उदय 2.0 बैच के लिए। उदय बोले तो कॉमर्स फॉर क्लास 11th। और जैसा कि आप देख सकते हैं, मैं अगर आपके सामने आया हूं आज, इसका मतलब आज है आपका Accountancy का सेशन। और कौन सा नंबर है सेशन का, ये किसको याद है? कौन बता सकता है मुझे कि सर आज जो सेशन नंबर है वो होने वाला है? जैसा कि आप लोग जानते हैं, याद होगा आप लोगों को, नर्वस नाइंटीज की शुरुआत हमने कर दी थी। 95 सेशंस हम कंप्लीट कर चुके हैं। आज मैं आपके लिए लेके आया हूं 96th session. मंगलवार शाम 7 बजे आप और मैं एक दूसरे से अगर रूबरू हो रहे हैं, इसका मतलब हमारी Accountancy की क्लास तो आई है आज डेफिनेटली। साथ ही साथ एक बात यह भी कि अब हम धीरे धीरे, जैसा मैंने आप लोगों से कहा था, अंत की शुरुआत जो हमने कर दी थी, हम उस अंतिम पड़ाव में पहुंच चुके हैं। ज्यादा दिनों की बात नहीं है, ज्यादा सेशंस की बात नहीं है। आप लोगों के लिए आज जैसा कि आप देख सकते हैं लेके आया हूं मैं practice questions part 1 based on financial statements with adjustments. तो तकरीबन मान के चलिएगा कुछ दिनों की बात और है, कुछ सेशंस का ये साथ और है, बट उसका मतलब ये नहीं है कि हम और आप बिछड़ जाएंगे, एक दूसरे से अलग हो जाएंगे। जी नहीं, उसके बाद भी आगे की जर्नी जो हमें कंटिन्यू करनी है, क्लास 11th की जर्नी हम यहीं रोकेंगे, क्लास 12th की जर्नी स्टार्ट करेंगे, वहां भी आप लोग मेरे साथ जुड़ेंगे, इसका मुझे पूरा पूरा विश्वास है। साथ ही साथ इस बीच के ड्यूरेशन में भी बहुत सारी ऐसी चीज़ें इंटरेस्टिंग सी आने वाली हैं, जिससे कि आप लोगों के जो 11th और 12th के बीच का जो वो ट्रांजिशनल पीरियड है, उस दौरान भी आप कनेक्टेड बने रहें। काफ़ी सारे वीडियोस हम आपके लिए लेके आएंगे। काफ़ी सारे वीडियोस इससे पहले भी हमने बनाए हुए हैं, जहां पे हम अलग-अलग तरीके से आपको बताए हुए हैं कि भाई किस तरीके से क्लास 12th में जो है आपको अपनी तैयारी करनी है। तो उन वीडियोस को भी थोड़ा सा शुरू से अगर आप चेक कर लें तो बेटर ये हो जाएगा कि भाई क्लास 12th में जब आप जाएंगे तो क्लास 12th में हमें किस तरह से तैयारी करनी होगी, किस तरह से हमें क्लास 12th की पूरी प्रिपरेशन को लेके आगे बढ़ना होगा, इस बारे में आपको जानकारी बहुत पहले से और बहुत, अ, पुख्ता तरीके से मिल जाएगी। तो उम्मीद करता हूं आप इस दौरान भी हमारे साथ जुड़े रहेंगे और भी अलग-अलग एक्साइटिंग जो डेवलपमेंट्स आएंगे, अपडेट्स आएंगे या और भी कोई नई चीज़ जो Commerce Eazily की तरफ से लाई जाएगी, उस सब में आपका साथ रहेगा। इस पूरे विश्वास के साथ आज का सेशन, जैसा कि मैंने कहा, हम लेके आए आपके लिए chapter financial statements with adjustments. आज हमारा Part, अ, 3 या डे 3 कह सकते हैं इस चैप्टर का, third session for this chapter, ninety six, uh, ninety sixth session overall. तो इस चैप्टर के शुरू के दो सेशंस जो हमने देखे, वहां पे तकरीबन, अ, 22 के करीब हम लोगों ने एडजस्टमेंट्स डील करे थे। पहले सेशन में तकरीबन 12 एडजस्टमेंट्स मैं आप लोगों के लिए लेके आया था, उसके अगले सेशन में हम लोगों ने 10 एडजस्टमेंट्स और देखे थे। वहीं पे मैंने ये भी समझाया था कि वो 12 एडजस्टमेंट्स असल में 12 एडजस्टमेंट नहीं थे, अगर बात करते हैं हम provision for bad and doubtful debts की, Provision for bad and doubtful debts का एडजस्टमेंट जो है वो अपने आप में दो से तीन सब कैटेगरीज में डिवाइड हो सकता है। तो उस तरीके से देखें तो टोटल में हम लोगों ने शायद 25 के करीब एडजस्टमेंट्स हमने ओवरऑल देखे थे। काफ़ी सारे एडजस्टमेंट्स ऐसे थे जो सेकेंड सेशन हमने करा था एडजस्टमेंट का, यानी नाइन्टी फिफ्थ सेशन जो सैटरडे को आप लोगों ने अटेंड करा, उस सेशन में हमने काफ़ी ऐसे एडजस्टमेंट्स देखे थे जिनके बारे में हम लोग पहले ही डील कर चुके थे या डिस्कस कर चुके थे। जैसे कि एबनॉर्मल लॉस, तो उसका ट्रीटमेंट हमें क्या करना है। हमने देखा था कि अगर गुड्स चैरिटी के रूप में विड्रॉ कर लिए गए हैं, गुड्स को फ्री सैंपल के रूप में बांटा गया है, या प्रोपराइटर ने गुड्स को खुद के इस्तेमाल के लिए ड्रॉ कर लिया, तो हम क्या ट्रीटमेंट करते थे। हमने ये समझा था कि मान लीजिए अगर किसी कैपिटल एक्सपेंडिचर को रेवेन्यू एक्सपेंडिचर की तरह ट्रीट कर दिया गया गलती से, तो उसका हमें क्या एडजस्टमेंट देना होता था अपने Financial Statements में। हमने मैनेजर्स कमीशन के बारे में एक ट्रीटमेंट सीखा, जहां हमने देखा managers commission before charging commission है या आफ्टर चार्जिंग कमीशन है, जिसके बारे में मैंने आपको बताया कि भाई कैलकुलेशन के टाइम पे डिफरेंस हो सकता है, लेकिन ट्रीटमेंट तो एक ही होगा, it will be treated as an expense. तो पी एंड एल के डेबिट साइड पे खर्चे के रूप में दिखाना है, पे कर दिया गया तो दिक्कत नहीं, पे नहीं किया गया ऐसा मानते हुए हम उसे पेबल के रूप में, क्रेडिटर के रूप में, लायबिलिटीज में, बैलेंस शीट में भी दिखा देते हैं। हमने एक नया एडजस्टमेंट जो पढ़ा था वो बहुत ही मजेदार एडजस्टमेंट था, that is sale on approval और रिटर्न बेसिस, जिसका मतलब मैंने आपको यह बताया था कि जब आप किसी ई कॉमर्स वेबसाइट से कोई सामान खरीदते हैं, कोई गुड खरीदते हैं ऑन अ सेल और अप्रूवल बेसिस, which means आपके पास 10 दिन के करीब समय होता है उस आइटम को या प्रोडक्ट को इस्तेमाल करके अपने पसंद लायक वो है या नहीं ये जानने का, परखने का, जिसके बाद आप चाहें तो उसे रिटर्न भी कर सकते हैं। इन that case हमने ये पढ़ा कि इसको सेल नहीं माना जाएगा because जब अप्रूवल वापस आ गया है तो, तो वैसे भी वो सेल्स रिटर्न होगी, लेकिन साल के अंत तक यानी इकतीस मार्च तक अगर आपको अप्रूवल नहीं मिला है कस्टमर की तरफ से, तो आप उसे अपनी बुक्स में सेल के रूप में काउंट नहीं कर सकते। इन which case हम क्या करते थे जी, ट्रेडिंग अकाउंट में से जो सेल्स वैल्यू है वो सेल्स में से लेस करेंगे, क्लोजिंग स्टॉक में जो कॉस्ट है उस प्रोडक्ट का वो हम क्लोजिंग स्टॉक में ऐड कर देते हैं, और डेटर्स जो हमें ट्रायल बैलेंस से उठा के बैलेंस शीट में दिखाने होते हैं उन डेटर्स में से भी वो जो सेल वैल्यू है वो हम लेस करके अपनी बैलेंस शीट में मेंशन करते थे। इस तरीके के एडजस्टमेंट्स हमने देखे। उससे पहले वाला सेशन अगर हम बात करें तो वहां पे हमने देखे थे closing stock, depreciation, interest on capital, interest on loan, interest on drawings, इस तरीके के काफी सारे एडजस्टमेंट्स हमने वहां पे डिस्कस करे थे। Prepaid expense, outstanding expense, unearned income, accrued income, ये हमने वहां पे देखा था। आ, वहां पे हमने बैड डेब्ट्स का ट्रीटमेंट देखा, हमने provision for bad debts and provision for discount on debtors का ट्रीटमेंट भी देखा था।
तो ये सारे एडजस्टमेंट्स देखने के पीछे का कारण भी हमने समझा था कि भाई इन सारे एडजस्टमेंट्स को ट्रीट करने की आवश्यकता इसीलिए है क्योंकि आपको अपना प्रॉफिट एंड लॉस जो दिखाना होता है Financial Statements के थ्रू जो जानकारी आपको पुटअप करनी होती है, which is your financial performance and your financial position, वो होनी चाहिए एकदम true and fair view represent करती हुई। जिसका मतलब क्या हुआ कि जो कुछ आप डिपिक्ट कर रहे हैं अपने Financial Statements के थ्रू वो एकदम सच्चा और पक्का होना चाहिए, ट्रू एंड फेयर। क्यों? क्योंकि उस इंफॉर्मेशन के बेसिस पे काफी सारे लोग होंगे जो अपनी डिसीजन मेकिंग उस इंफॉर्मेशन पे डिपेंडेंट रखते हैं। उस डिसीजन मेकिंग को और सॉलिडिफाई करने के लिए और परफेक्ट करने के लिए हमें बैक करना पड़ेगा विथ द एक्यूरेट इंफॉर्मेशन, और वो एक्यूरेट इंफॉर्मेशन देने की जिम्मेदारी होती है with the help of these adjustments, जो हम एडजस्टमेंट्स लेके आते हैं ताकि हमारी इंफॉर्मेशन एकदम एक्यूरेटली वहां पे पोर्ट्रे हो सके। ठीक है, चलिए, तो ये तो थी बात कि Financial Statements में क्या-क्या तो एडजस्टमेंट्स हमने देखे हैं और क्यों इन एडजस्टमेंट्स को किया जा रहा है, उसके बारे में एक छोटा सा डिस्कशन। अब आज का सेशन जैसा कि आप देख सकते हैं, और मैंने वादा भी किया था मैं आप लोगों के लिए लेके आने वाला था प्रैक्टिस क्वेश्चन सीरीज। तो प्रैक्टिस क्वेश्चंस का आज पार्ट वन है। आप देखेंगे आज दो प्रैक्टिस क्वेश्चंस, जिसमें एक फुल फ्लेज क्वेश्चन है, आपके पास एक ट्रायल बैलेंस है जिसमें एडजस्टमेंट्स मेंशन्ड है, उसके अंडर एडजस्टमेंट्स दिए हुए हैं। तो ट्रायल बैलेंस से हमें बनाना होगा अपना trading, P and L and the balance sheet, और उसके साथ ही एक ऐसा एडजस्टमेंट बेस्ड क्वेश्चन है जहां पे आपको अकाउंटिंग एंट्रीज के थ्रू एडजस्टमेंट्स ट्रीट करके आगे चलना होगा। तो उम्मीद करता हूं आज के सेशन में आप लोगों को बहुत मजा भी आएगा, और साथ ही साथ ये जो पूरा हमारा अभी तक का कॉन्सेप्ट हमने देखा है financial statements along with adjustments, वो पूरा कॉन्सेप्ट एकदम क्लियर भी हो जाएगा। So for concept clarity stay tuned for the entire session. ठीक है, जो स्टूडेंट्स हमारे साथ आज जुड़े हैं उनके लिए हमारे पास है एक खास खबर कि भाई आप पहला काम तो कर लीजिए चैनल को सब्सक्राइब करना, और दूसरा काम नोटिफिकेशन के बेल आइकन को क्लिक करना। दैट इज बिकॉज जैसा मैंने कहा there are many more updates coming your way, और अपडेट्स अगर आपको सबसे पहले बाकियों के मुकाबले सबसे पहले अगर अपडेट्स आप पाना चाहते हैं तो उस एक कारण के लिए आपको नोटिफिकेशन के बेल आइकन को क्लिक करना होगा, ताकि आपको यह पता चल जाए कि जैसे ही Commerce Eazily की तरफ से कोई भी पोस्ट अपलोड होता है, you are the first ones who get that information. Whatever update, whatever morning motivation that you get, हमारा नाइट नेविगेशन सीरीज जो बहुत जल्द चालू होने वाला है, उसके अलावा आपके क्लास ट्वेल्थ के कोई फ्रेंड्स हैं, भैया दीदी जानकार कोई भी है, उनके लिए भी काफ़ी सारी चीज़ें डाउन द लाइन हम लोग लेके आने वाले हैं। तो क्योंकि उनके एग्जाम्स बिल्कुल पास आ गए हैं, बोर्ड एग्जाम्स, तो बोर्ड ओरिएंटेड जो भी कंटेंट हम लेके आएंगे उस कंटेंट के बारे में भी आप अपने दोस्तों तक जानकारी पहुंचा सकते हैं। आपके सीनियर्स हैं जिनसे आपको बहुत लगाव तो होगा ही, तो उन सीनियर्स की मदद करने के लिए भी ये नोटिफिकेशन वाला कॉन्सेप्ट बहुत इंपॉर्टेंट है। साथ ही साथ जैसा मैं हमेशा आप लोगों को बताता हूं, we have a carefully curated playlist containing all the videos जो अभी तक, जैसा मैंने कहा आज नाइंटी सिक्स्थ सेशन है, 95 सेशंस आपको इस प्लेलिस्ट में मिल जाएंगे। और प्लेलिस्ट कहां मिलेगी? जाइएगा Commerce Eazily के होम पेज पे, यूट्यूब पे जो हमारा होम पेज है उस पेज पे आपको प्लेलिस्ट वाला टैब दिखेगा, उस टैब को एक बार क्लिक कीजिएगा, वहां पे आपको सारी प्लेलिस्ट दिख जाएंगी। उनमें से you can very easily find out the Uday 2.0 accountancy playlist. देख सकते हैं एक एक video along with their name and description आपको दिखा हुआ दिखेगा केयरफुली, एकदम क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में कि पहला सेशन कौन सा, सेकंड कौन सा, थर्ड कौन सा एंड अकॉर्डिंगली। तो जिस भी सेशन में कहीं भी आपको ऐसा लगता है कि भाई मुझे ये वाला पॉइंट है या ये वाला टॉपिक है, एक बार दोबारा मुझे रिवाइज करना है, तो गो थ्रू द प्लेलिस्ट, आपको बहुत आसानी से पता चल जाएगा, क्योंकि हर सब टॉपिक कवर किया गया है, हर सब टॉपिक बहुत डिटेल्ड तरीके से वहां पर एक्सप्लेन भी किया गया है। तो one point is that. The second thing is, आपको कहीं भी किसी भी टॉपिक के बारे में कोई भी कंफ्यूजन है तो करना क्या है, उस टॉपिक का वीडियो उठाइए, उसके कमेंट सेक्शन में जाइए और जो भी आपकी दुविधा, जो भी मन में संशय है वो वहां कमेंट में लिखते चलिए। कमेंट कीजिए, मेरी टीम जो है उस कमेंट को पढ़ेगी, हमारी टीम उस कमेंट को पढ़ के वो कमेंट मुझ तक पहुंचाया जाएगा and the resolution would be provided to you as soon as possible. That is our easily promise. ठीक है, तो I look forward to your comments. Comments हर तरीके के कमेंट्स हो सकते हैं, ऐसी कोई प्रॉब्लम नहीं। Your motivational comments, your supportive comments, your questions, your queries, किसी तरह की कोई और बात भी अगर आपको करनी है, कुछ है ऐसा जो आपको लगता है कि वी कैन डू बेटर, जो आप हमसे और कुछ एक्सपेक्ट कर रहे हैं, उम्मीद कर रहे हैं, तो ज़रूर वो भी हम तक पहुंचाइएगा। We are open to all kinds of suggestions, comments and queries. ठीक, चलिए, विद दैट बीइंग सेड, एक चीज देखते हैं कि पिछले सेशन में हमने क्या कवर कर लिया था। जैसा कि बात आपको याद आ रही होगी, नाइंटी फिफ्थ सेशन में मैं आपके लिए लेके आया था एडजस्टमेंट्स का पार्ट टू। तो वहां पे तकरीबन दस एडजस्टमेंट्स हमने देखे थे, उनका एक रिकैप मैं इससे पहले आप लोगों को बता चुका कि क्या क्या एडजस्टमेंट्स प्राइमरली हमने कंसिडर करे थे। अब आज के सेशन में हम लेके आए हैं आपके लिए Practice Questions. तो Practice Questions जो है वो हम अब देखने चलेंगे। तो सबसे पहले allow me to introduce you to question number one. सबसे पहला क्वेश्चन आपसे क्या कहता है, ट्रायल बैलेंस दिया गया है श्री सिया राम का इकतीस मार्च दो हज़ार बीस का। आपको बनाना है trading P and L and the balance sheet from the same. Now as you can see, trial balance तो आपके सामने है। ट्रायल बैलेंस का फर्स्ट पार्ट है, ऑब्वियसली कुछ और आगे हो सकता है, you have the debit balance and the credit balances. साथ ही साथ आगे debit balance like I said continue चले जा रहे हैं और आगे बढ़ के हम आते हैं तो हमारे पास है closing stock. These are the adjustments that have been given. Closing stock आपके पास है और देखिए वही जो मैंने सबसे लास्ट में बोला था कि एक ऐसा ट्रीटमेंट जो आपने अभी सीखा है, इससे पहले आपने सेल ऑन अप्रूवल बेसिस नहीं देखा था। अब आपके पास क्वेश्चन आ गया कि पांच हजार की लागत वाले गुड्स भेजे गए थे कस्टमर को सेल अप्रूवल बेसिस पे छह हजार चार सौ रुपए में और ट्वेंटी नाइन्थ मार्च ट्वेंटी ट्वेंटी और had been recorded in the books as actual sales. भाई उनतीस मार्च को अप्रूवल बेसिस पे भेजा है, वो बेचारा दो दिन में अप्रूवल दे ही नहीं पाया। पहले तो वो जांचे, परखे, इस्तेमाल करे, देखे पसंद आ रहा है या नहीं आ रहा। बुक्स क्लोज हो रही है इकतीस मार्च को, उस तारीख तक हमारे पास अप्रूवल नहीं पहुंचा है तो हम इसे सेल्स नहीं मान सकते, लेकिन आपने इसको बुक्स में एक्चुअल सेल्स के रूप में रिकॉर्ड कर दिया है, विच बिकम्स अ प्रॉब्लम। तो उसका ट्रीटमेंट हम देखेंगे।
You have to make a provision for doubtful debts at 5% on debtors. 1/5 of the loose tools are to be written off this year. Loose tools अगर आप देखेंगे तो आपके पास आ रहे हैं लूज टूल्स 5000 रुपए के। इस 5000 में से 1/5 यानी 1000 रुपए आपको राइट ऑफ करना है डेप्रिसिएशन के रूप में। General manager is to be allowed a commission of 5% on net profits before charging his commission. General manager का कमीशन चार्ज करने से पहले जो नेट प्रॉफिट्स जो आ रहे हैं उस पे आपको 5% का कमीशन देना है, which means this is a case of simple five upon hundred. इसमें पाँच बटा एक सौ पाँच का कोई खेल नहीं आएगा, यहाँ पे सीधा सीधा फाइव अपॉन हंड्रेड से हम लोगों को कैलकुलेशन करके निकालना होगा। अब बात आती है दो तीन चीजें अगर आप ट्रायल बैलेंस में नोटिस करें, one thing is the suspense account given on the debit side, which means what? Trial balance and errors, rectification of errors. यहां पे सब मैंने आपको ये बात बताई थी कि सस्पेंस अकाउंट आपके ट्रायल बैलेंस में आ सकता है, जिस भी साइड दिया हुआ है उसका मतलब उस साइड में कुछ ना कुछ ऐसा प्रॉब्लम है। ये ट्रायल बैलेंस बनाने के लिए, क्योंकि अभी हमें 31 तारीख को सबसे प्राइमरी कंसर्न क्या है, we have to prepare our trading and P and L and the balance sheet. तो ऐसे में हमारे पास एक सुविधा या एक रास्ता जो रहता है वो ये रहता है कि भाई कोई डिफरेंस आ रहा है, let us put the difference in the suspense account, बात की बाद में देखी जाएगी। गड़बड़ियां गलतियां जब भी आएंगी पकड़ी जाएंगी, उनको सुधारा जाएगा और इस पूरे बैलेंस को हम इरेडिकेट कर देंगे, बुक्स में से ठीक कर देंगे। लेकिन अभी के लिए तत्काल प्रभाव से मेरी सबसे ज्यादा आवश्यकता क्या है, मेरी सबसे बड़ी आवश्यकता अभी ये है कि मेरा ट्रायल बैलेंस मैच होना चाहिए, because I need to prepare my what, my balance sheet. अब बैलेंस शीट में आप इस सस्पेंस अकाउंट को कहां पे दिखाएंगे? Let us see, this has a debit balance. Debit balance आ रहा है, डेबिट बैलेंस की साइड अगर सस्पेंस अकाउंट लिखा हुआ है तो आप जानते हैं 5 heads of income, C L E A R, जिसमें से सी एल और आर यानी कैपिटल लायबिलिटीज और रेवेन्यूज का होता है क्रेडिट बैलेंस, वहीं E and A expenses and assets have a debit balance. Now suspense account P and L में तो दिखा नहीं सकते हैं, इसे दिखाया कहां जाएगा? डेबिट बैलेंस है, दिखाएंगे बैलेंस शीट में। डेबिट बैलेंस है, बैलेंस शीट में कहां दिखाएं? एक्सपेंस या असेट? एक्सपेंस होता तो पी एंड एल या ट्रेडिंग में चला जाता, अब एक्सपेंस तो है नहीं क्योंकि बोल रहा हूं इसको दिखाया जाएगा बैलेंस शीट में, which means it is an asset. जी हां, इसको असेट साइड पे बैलेंस शीट में हम दिखाते चलेंगे कि हमारे पास इतना सस्पेंस अकाउंट आ रहा है। ऑलराइट, यहां तक आप लोगों को बहुत अच्छे से समझ आ गया होगा, I hope. So let us start with the question. अब पहला काम जैसा मैंने हमेशा आप लोगों से कहा है वो क्या है, we'll go through every single uh, topic या every single point और item in the trial balance, और उसके आगे हम क्या लिखते चलेंगे, T for trading, P for the profit and loss account और B for the balance sheet. Item पढ़ते हैं, देखते हैं वो कहां आएगा और उस अकॉर्डिंगली उसे हम मेंशन करते चलेंगे कि भाई इसको ट्रेडिंग में दिखाना है, प्रॉफिट एंड लॉस में दिखाना है या बैलेंस शीट में दिखाना है। सबसे पहले डेबिट बैलेंस की तरफ चलें या क्रेडिट बैलेंस की तरफ चलें। सर क्रेडिट बैलेंस छोटे हैं, पहले क्रेडिट का ही हिसाब कर लो। सेल्स ऑब्वियसली ट्रेडिंग में आता है। Outstanding wages, very interesting scenario. Outstanding wages normally दो जगह आती, एक जगह ट्रेडिंग में आप इसको ऐड कर देते, बिकॉज आउटस्टैंडिंग वेजेस मतलब वेजेस पे करनी थी और नहीं की गई है, तो आपको वेजेस का टोटल इंक्रीज करना होता है। लेकिन वो तब होता है when outstanding wages is treated under the trial balance. Outside the trial balance अगर एडजस्टमेंट के रूप में दिया होता तो बात समझ आती। यहां outstanding wages are already existing in the trial balance, इसका मतलब इससे रिलेटेड एंट्री करी जा चुकी है। यानी कि इस साइड अगर आप देखेंगे वेजेस जो है 42,775 की, ये इंक्रीज्ड वेजेस ही है, मतलब इसमें 800 रुपए की आउटस्टैंडिंग वेजेस का ऑलरेडी ट्रीटमेंट किया जा चुका है। होनी चाहिए थी 42,775 में से 800 कम करें तो forty one nine seventy five, forty one nine seventy five की वेजेस थी आपकी, बट क्योंकि 800 आउटस्टैंडिंग वेजेस के रूप में आप बता रहे हैं ट्रायल बैलेंस के अंदर है, तो ये मतलब हुआ कि ये इंक्रीज्ड वेज है। इसमें 41,975 में 800 जोड़ के 42,775 की वेजेस बता दी जा चुकी हैं। तो अब आउटस्टैंडिंग वेजेस ट्रेडिंग में तो आ नहीं सकती क्योंकि उसका तो ट्रीटमेंट कर दिया है हमने बाय पासिंग दिस एंट्री और by making sure that the outstanding wages are appearing in the trial balance. तो इसके अलावा आउटस्टैंडिंग वेजेस कहाँ आ सकती हैं? बैलेंस शीट में, because these are liabilities. Outstanding wages are liabilities, have to be paid within the next accounting year. Wages हैं अगले 12 महीने के अंदर अंदर अपने लेबर को पे करना होगा आपको, बैलेंस शीट में दिखा देंगे। क्रेडिटर्स आपके पास बैलेंस शीट का ही आइटम है, कैपिटल बैलेंस शीट का आइटम है, बैंक का क्रेडिट बैलेंस है, मतलब ये है आपका overdraft, again a balance sheet item. Loan on mortgage, again a balance sheet item, and income from investments, ये आपका पी एंड एल का आइटम है, क्योंकि आपकी primary source of income investment से इनकम नहीं है, because you are doing sales and you are purchasing material, which means you are a manufacturer. Wages भी हैं आपके पास। तो यहां से हम पता लगाते हैं चीजों का, समझे किस तरीके से चीजें निकल निकल के आती हैं। This is how you extract information from a given trial balance. आपको सिर्फ ट्रायल बैलेंस दिया था, मैंने अभी अभी आपको ये तक समझा दिया कि आपका बिजनेस मैन्युफैक्चरर बिजनेस है या मैन्युफैक्चरिंग कंसर्न है। How you purchase materials and you paid wages. भाई मटेरियल खरीद रहे हो, कच्चा माल लेके आ रहे हो, उसको पक्का माल बना के बेच भी रहे हो, सेल्स आ रही हैं आपकी, तो उसके लिए कच्चा माल लेके आओगे, बेचोगे, बना के उसको प्रोसेस करोगे, तो उसके लिए लेबर को आपने वेजेस भी पे करी हैं, उसमें से थोड़ी आउटस्टैंडिंग भी है। तो यहां सबसे हमें ये डेटा पता चलना शुरू हुआ कि this is primarily a manufacturing concern, सही है। तो इस तरीके से आपको डेटा एक्सट्रैक्ट करके समझना होता है कि हमें कहां चीज क्या आ, किस जगह हमें शो करनी होगी। Now we move to the debit balances. भाई मटेरियल परचेज्ड अभी अभी बात करी, मटेरियल लिया है, ट्रेडिंग में आएगा। Administration expense, administration expense non operating है, नॉन ऑपरेटिंग एक्सपेंस है, इसका ऑपरेशन से कोई लेना देना नहीं है। एडमिनिस्ट्रेशन मतलब general administration of the company, general administration of the company के लिए किए गए खर्चे, खर्चे तो हैं but they are not direct incomes और सॉरी डायरेक्ट एक्सपेंसेस, तो इसीलिए ट्रेडिंग में ना आके ये पी एंड एल में आ जाते हैं। वेजेस डायरेक्ट ट्रेडिंग में आएगा, फ्रेट भी ट्रेडिंग में आएगा।
रेंट बताया नहीं है, जब तक बताया नहीं तब तक पी एंड एल में आएगा। पेटी कैश, पेटी कैश कहां आएगा भाई? कैश है, कहां आ सकता है? बैलेंस शीट में आएगा। डेटर्स अगेन बैलेंस शीट में आएंगे। गिफ्ट टू वाइफ, बिजनेस से पैसा निकाल के धर्मपत्नी को गिफ्ट किया गया है, where will we show this? इसको दिखाएंगे तो बैलेंस शीट में, लेकिन माइनस, क्यों? कैपिटल में से माइनस होगा। This is a drawing. Price distributed P and L में आ जाएगा। Commission paid P and L में आ जाएगा। Now we have another item, commission paid in advance. What is the treatment for commission paid in advance? बताएगा जरा कोई? चार सौ रुपए का कमीशन एडवांस में पे किया गया है। अब कमीशन पेड आपको कह रहा है हजार रुपए, कमीशन पेड आपसे कह रहा है हजार रुपए है, और फिर कह रहा है commission paid in advance is four hundred. इसका मतलब ये जो कमीशन पेड है this has already been treated for the advance commission. कहने का मतलब ये है आपका टोटल कमीशन जो पे किया गया है वो है चौदह सौ रुपए का, उसमें से हजार इस साल का है, चार सौ एडवांस में पे किया गया था, तो वो हमने अलग अलग करके दिखा दिया। इसका मतलब आपने ट्रीटमेंट कर दिया है तभी ये आपका ट्रायल बैलेंस के अंदर आ रहा है, otherwise this would have been shown as an adjustment. Adjustment नहीं है, इसका मतलब ट्रीटमेंट हो चुका है। तो ये जो कमीशन है ये एक हज़ार रुपए के रूप में पी एंड एल में दिखाई जाएगी, और चार सौ जो आपने एडवांस में कमीशन पे किया है ये बैलेंस शीट में असेट के रूप में आ जाएगा कि भैया चार सौ रुपए का मेरे को टेंशन नहीं है, मैंने कमीशन एडवांस में पे कर दिया है, इसको और कहीं नहीं दिखाना है। Mortgage interest again P and L item है, ये जो मॉर्टगेज था लोन उसी पे आपने इंटरेस्ट पे किया है और यहाँ पे आ गया है, इसका मतलब हम मान रहे हैं it has been paid, that is why the entry has been done. तो इसको हम इंप्लाइड इंटरेस्ट मानते हुए मॉर्टगेज लोन में ऐड करने की हमें आवश्यकता नहीं है। लूज टूल्स, लूज टूल्स जाएंगे आपके बैलेंस शीट में, और लूज टूल्स में हमें बोला गया है कि एक हज़ार यानी वन फिफ्थ जो है राइट ऑफ करना है, तो इसमें से एक हज़ार हम कम कर देंगे जब बैलेंस शीट में लिखेंगे इसको। Then we have investments. Investments are again your balance sheet item. Plant again a balance sheet item. Furniture a balance sheet item. Leasehold property a balance sheet item. Patents again balance sheet item. और क्या रह गया? डेप्रिसिएशन ऑन फर्नीचर। इसको बताइए कहां दिखाएं भाई? फर्नीचर की वैल्यू सात हज़ार दो सौ, डेप्रिसिएशन आठ सौ, इसका मतलब फर्नीचर आठ हज़ार का था, है ना, उसमें से आठ सौ रुपए ऑलरेडी कम कर दिए गए हैं। तो depreciation now needs to shown on only in the P and L account. सिर्फ पी एंड एल में डेप्रिसिएशन को चार्ज करके दिखाना है अगेंस्ट योर प्रॉफिट्स, उसके अलावा बैलेंस शीट में इसे नहीं दिखाना क्योंकि ये अंदर आ चुका है, इसका मतलब हम ऑलरेडी वो एंट्री कर चुके हैं। What entry? Depreciation account debit to furniture. देखिए फर्नीचर कम हो चुका है, दस परसेंट की रेट आपको समझ आ रही होगी, सात हज़ार दो सौ का बचा है, आठ सौ का डेप्रिसिएशन यानी आठ हज़ार का हुआ करता था, तो फर्नीचर आठ हज़ार का था, उसका दस परसेंट डेप्रिसिएशन कम करके हमने बताया कि भाई सात हज़ार दो सौ का ही अब बचा है। तो फर्नीचर सात हज़ार दो सौ पे ही बैलेंस शीट में दिखेगा, डेप्रिसिएशन आठ सौ रुपये में सिर्फ पी एंड एल में दिखेगा, कहीं और कोई ट्रीटमेंट नहीं है इसका।
We move to the adjustment. Closing stock, closing stock 20,000 तो है, लेकिन इसमें ये जो 5,000 है ये प्लस हो जाएगा। तो कुल मिला के हम बात करेंगे क्लोजिंग स्टॉक आपका होने वाला है 25,000 रुपए। कहाँ कहाँ दिखाया जाएगा? ट्रेडिंग में भी दिखाएंगे जी और बैलेंस शीट में भी दिखाएंगे। सीधी सीधी बात है, it will go to the trading account, क्योंकि ट्रेडिंग अकाउंट में क्लोजिंग स्टॉक आता ही आता है और बैलेंस शीट में भी इस क्लोजिंग स्टॉक को उठा के हमें दिखाना होगा। गुड्स कॉस्टिंग 5,000 ये हमने कर लिया है। सेल ऑन अप्रूवल बेसिस, तो सेल्स में से ये 6,000 रुपए माइनस कर दिए जाएंगे, minus from sales and, uh, debtors में से भी minus from sales and debtors. ये हमने इसका तो सारा ही ट्रीटमेंट कर लिया कि इसमें से 5,000 की लागत है, वो लागत हमने ऐड कर दी अपनी क्लोजिंग स्टॉक में, क्योंकि ये हमने पढ़ा है क्लोजिंग स्टॉक इंक्रीज होता है अप्रूवल बेसिस के जो गुड्स होते हैं उसकी कॉस्ट से। और सेल्स में से 6,400 हमें लेस करना होगा क्योंकि इसे सेल्स की तरह रिकॉर्ड नहीं कर सकते, और डेटर्स में से भी हमें 6,400 रुपये कम करने होंगे। Then we have to make a provision for doubtful debts at 5% on debtor. This will be shown in the P and L and as in the balance sheet as well. Debtors में से deduction आएगा इसका। Loose tools are to be written off this year, तो it will be shown in the P and L and the balance sheet as well. And manager's commission, general manager का जो commission है, it will be shown in the P and L, और क्योंकि हम मान रहे हैं कि it is not paid या payable हम मानते हुए चलते हैं, तो वो भी आपका P and L और बैलेंस शीट दोनों में आएगा। चलिए अब जब समझ लिया कि करना क्या है, आगे बढ़ चलते हैं हम with the trading and P and L account. तो सबसे पहले अगर हम बात करें, क्या आपके पास trading and P and L account के लिए do we have opening stock? पूरे क्वेश्चन में किसी ने इस बात पे नजरअंदाज किया है या ध्यान दिया है, ये मुझे बताओ। ओपनिंग स्टॉक आपके क्वेश्चन में कहीं नहीं दिया हुआ, there is no mention of the opening stock. सबसे पहली बात, you have sales, आपके पास सेल्स है। सेल्स के साथ अगर हम बात करें तो सेल्स का एक वैल्यू दिया हुआ है, सेल्स दी है 2,10,000 की, और मैंने अभी अभी बताया उसमें से 6,400 कम करने हैं, तो 2,10,000 हम यहां लिखते हैं, माइनस इसमें से लिख देते हैं अप्रूवल बेसिस, तो 6,400 आप यहां से कम कर दीजिए। 2,10,000 में से 6,400 गए तो बचते हैं 2,03,600। Then we have by closing stock. अब क्लोजिंग स्टॉक के साथ भी यही मजेदार कहानी है। क्लोजिंग स्टॉक आपको दिया तो गया है 20,000, लेकिन इसमें ऐड हो जाएगा जो कॉस्ट है अप्रूवल बेसिस के स्टॉक की। अप्रूवल बेसिस पे आपने जो स्टॉक भेज दिया था उसकी लागत आ रही है 5,000, और हमने पढ़ा है कॉस्ट और NRV whichever is less, the NRV is 6400, the cost is 5000, which is less, हम वही ऐड कर देंगे यहां पे, तो 25,000 रुपए ये भी आ गया। यहां तक कोई दिक्कत नहीं है किसी को, I hope. बात आती है यहां पे, अब यहां हम एक एक आइटम करके लिखना शुरू करते हैं। मटेरियल्स Purchased, let us see the materials purchased. Material purchased अगर आप देखेंगे वन फिफ्टीन सेवन ट्वेंटी फाइव, एक लाख पंद्रह हजार सात सौ पच्चीस रुपए का मटेरियल हमने परचेज करा है, ठीक है। एक लाख पंद्रह हजार सात सौ पच्चीस का मटेरियल है। उसके अलावा अगर मैं बात करूं तो इस मटेरियल को लाने का एक खर्चा हमारे पास दिया हुआ था फ्रेट के नाम से। उसके अलावा अगर मैं बात करूं तो आपके पास वेजेस है। क्या वेजेस में मुझे आउटस्टैंडिंग वेजेस का कोई ट्रीटमेंट करना है? Absolutely not. Freight is 5100, wages is 42,775। Freight is 5100, this is 42,775। क्या इसके अलावा ट्रायल बैलेंस का कोई भी आइटम हमें नजर आ रहा है? देख लेते हैं एक बार। Trial balance has 1 2 3 and 1 4 and 5। Primarily 5 he item होने चाहिए हमारे ट्रायल बैलेंस में। 1 2 1 2 3 5। ओपनिंग स्टॉक हमारे पास है नहीं, तो हमारे सारे आइटम्स हम यहां लिख चुके हैं। तो बच क्या जाता है? बच जाता है जी यहां पे एक तो डेबिट लिखना और एक क्रेडिट लिखना, ये बच जाता है पहली बात तो। और दूसरा जो बच जाता है वो बच जाता है सीधा सीधा यहां बता देना कि भाई ग्रॉस प्रॉफिट अगर है तो कितना है। तो सबसे पहले तो यहां पे जरा हम टोटल लगा लेते हैं। Let us make the total right here. Total लगाना बहुत आसान है, दो तीन छह सौ और पच्चीस मतलब दो अट्ठाईस छह सौ तो यही हो गया, दो अट्ठाईस छह सौ, यही दो अट्ठाईस छह सौ यहां का भी टोटल आएगा, ठीक है। अब आ जाओ जरा मुझे बता दो कि कितना निकल के आ रहा है। Let us सी, 725 और 775 ये अपने आप में 1500 हो गया पहली बात तो, ठीक है। 1500 और 5100, 1500 और 5100, 6600, तो 6600 तो ये है ही हमारे पास। 6600 में 42 जोड़े अड़तालीस छह सौ, अड़तालीस छह सौ में 15 जोड़े तो 63, 163 600 आपके पास यहाँ पे आ रहा है। Two twenty eight six hundred, two twenty eight six hundred minus one sixty three six hundred, ये है जी आपके पास टोटल। 600 से 600 गया, ट्रिपल जीरो तो यही बच गया, आठ से 3 गया 5 बचा, 22 से 16 गया 65 जी मतलब 6 बचा। तो दिस कम्स टू 65,000 आपका ग्रॉस प्रॉफिट जो कि हमें अब कैरी डाउन करना है to the P and L is coming to 65,000। चलिए अब trading and P and L पूरा ही लिखा हुआ था, तो अब यहां पे हम सीधे सीधे क्या लिख देते हैं, by gross profit brought down, यहां पे आ जाता है सीधा सीधा 65,000। पहली बात तो ये हुई। अब एक आइटम है जो हमारे यहां पे इनकम के रूप में है, अगर आप क्रेडिट की बात करें तो वो है आपका इंटरेस्ट ऑन इन्वेस्टमेंट। ये आपको याद भी आ रहा होगा, आपने पीछे जब ट्रायल बैलेंस देखा था उसमें क्रेडिट साइड पे देयर वाज वन आइटम जो हम लेके आ रहे थे अपने पी एंड एल में। बाकी मोस्टली आपके आइटम्स क्रेडिट बैलेंसेस के एक तो ट्रेडिंग का था, बाकी सारे बैलेंस शीट के थे। देयर वाज वन आइटम, 925 रुपए की इंटरेस्ट आ रही थी इनकम या interest on investments, that was 925।
फाइव। तो भाई इसका जो क्रेडिट साइड है, पी एंड एल का क्रेडिट साइड तो हमारा कंप्लीट हो गया, इसके अलावा कुछ लिखना ही नहीं था। बात करते हैं अपने डेबिट साइड की। अब डेबिट साइड पे अगर हम बात करते हैं तो हमारे पास बहुत कुछ है। पहले एडमिनिस्ट्रेशन एक्सपेंस 16,725, तो हम सबसे पहले यहां पे लिखते हैं टू एडमिनिस्ट्रेशन एक्सपेंस 16,725 रुपए। इसके अलावा हमारे पास एक है रेंट, रेंट है मेरे हिसाब से शायद 5,100 या 3,100, ऐसे कुछ तो था अमाउंट, देखें। या rent is 3,100, then we have price distributed 200, rent है 3,100, 3,100 का रेंट आ गया। फिर हमारे पास आता है प्राइस डिस्ट्रीब्यूटेड, कोई फंक्शन हुआ होगा ऑर्गेनाइजेशन में, लेबर है, कुछ हुआ, उसमें हमने प्राइस डिस्ट्रीब्यूट किए, I think दो सौ रुपये का हमने प्राइस डिस्ट्रीब्यूट कर दिया। उसके अलावा हमारे पास एक आइटम आता है कमीशन पेड। आप सबको याद है कमीशन पेड का ट्रीटमेंट मैंने आपको बताया था। कमीशन पेड में हमने कहा था कि भाई आप कह रहे हैं 1000 का कमीशन पेड है और 400 का कमीशन एडवांस में पेड है, तो हम तो सिर्फ कमीशन पेड की बात करेंगे। 1000, मॉर्टगेज का इंटरेस्ट है 1600, तो कमीशन पेड यहाँ पे हम लिख देते हैं 1000 और मॉर्टगेज इंटरेस्ट ये यहाँ आ रहा है, इसका मतलब मॉर्टगेज इंटरेस्ट is paid, तभी ये यहाँ पे रिकॉर्ड हो रहा है। 1600 का मॉर्टगेज इंटरेस्ट भी आ गया। इसके अलावा हमारे पास और क्या है, कैन एनीवन टेल मी? इसके अलावा अब हम देख सकते हैं हमारे इस पोर्शन में you have depreciation on furniture along with that, और अगर आप देखते चलें तो हमारे पास ये तीन आइटम्स प्रॉफिट एंड लॉस के ही हैं। Provision for doubtful debts 5%, loose tools को 1/5 राइट ऑफ करना है, तो पहले प्रोविजन फॉर डाउटफुल डेप्ट्स जरा बना दें। Provision for doubtful debts 5% on debtors. Debtors अगर बात करें हैं 36,400 के, क्या इसका 5% बनाए? जी नहीं, गौर फरमाइएगा, इससे पहले एक बात और करी थी, डेटर्स में से पहले 6,400 कम करो उस सेल का जो आपने अप्रूवल बेसिस पे भेज दी थी। भाई वो सेल हुई ही नहीं है, उसे डेटर्स में इंक्लूड कैसे करें, कैसे उसे क्रेडिट सेल्स मान लें जब वो सेल ही नहीं है। अगर उसे मैं सेल में ही इंक्लूड नहीं कर रहा क्योंकि उसे मैंने ट्रेडिंग अकाउंट में सेल में से हटाया है, तो उसे मैं क्रेडिट सेल में भी इंक्लूड ना करते हुए डेटर्स की वैल्यू में से भी तो हटाऊंगा। तो डेटर्स जो मेरे 36,400 के होने वाले हैं या थे, दिए हुए हैं ट्रायल बैलेंस में, इनमें से पहले मुझे 6,400 कम करना होगा, बचते हैं मेरे पास 30,000। 30,000 का 5% मुझे यहां बनाना होगा। तो इसको मैं ऐसे लिख सकता हूं 36,400 माइनस 6,400, इसका पूरा 5%, यानी 30,000 का 5% मुझे provision for bad and doubtful debts बनाना है, वो मैं यहां बना देता हूं टू Provision for bad debts. इसका चाहिए तो यहाँ भी हम कैलकुलेशन ऐसे लिख सकते हैं, 36,400 माइनस 6,400 इंटू 5%। तो तीस हज़ार, तीस हज़ार का पाँच परसेंट कितना आया, दस परसेंट आया जी तीन हज़ार, पाँच परसेंट हो गया उसका आधा यानी 1500। उसके अलावा एक चीज़ जो हमें देनी है वो देनी है डेप्रिसिएशन। डेप्रिसिएशन की ज़रा बातें कर लें जी, बिल्कुल सर डेप्रिसिएशन की बात कीजिए। डेप्रिसिएशन में आपके पास दो आइटम्स हैं, एक आपको दिया हुआ है जी फर्नीचर और एक दिया है लूज टूल्स। अब लूज टूल्स के साथ क्या बात करी है, लूज टूल्स के साथ बात करी गई है कि 5000 का लूज टूल्स 1/5 आपको राइट ऑफ करना है यानी 1000, तो कुल मिला के डेप्रिसिएशन आपका आ जाता है जी 1800। क्या इसके अलावा और कोई आइटम है? देखें जरा पीछे, डाउटफुल डेब्ट्स का डेप्रिसिएशन, सॉरी डाउटफुल डेब्ट्स का प्रोविजन हमने बना दिया 1500 का, ठीक है। उसके अलावा 1/5 of the loose tools have been written off, वो भी ठीक है। अब क्या बचता है, managers commission before charging commission on the net profit. तो सबसे पहले जरा नेट प्रॉफिट एक बार निकाल लें कितना आ रहा है, अभी बात करते हैं उस बारे में। आपके पास ये टोटल आ रहा है जी 65,925। This total will be equal to this 65,925। अब यहां पे दो चीजें दिखानी है, एक दिखाना है जी मैनेजर्स कमीशन और दूसरा बाय डिफॉल्ट क्या आ जाएगा, नेट प्रॉफिट, जिसे हम कैपिटल में ऐड करते चलें। टोटल आपके पास है पिछहत्तर, सॉरी पैंसठ हजार नौ सौ पच्चीस। पैंसठ हजार नौ सौ पच्चीस में से एक एक चीज अगर हम हटाना शुरू करें तो कितना आता है जरा देखते हैं। सोलह सात सौ पच्चीस में तीन हजार एक सौ अगर जोड़ें तो उन्नीस आठ सौ पच्चीस, उन्नीस आठ सौ पच्चीस में दो सौ जोड़ोगे बीस हजार पच्चीस, इक्कीस हजार पच्चीस, बाईस हजार छह सौ पच्चीस, बाईस हजार छह सौ पच्चीस में अगर हम बात करें पंद्रह सौ की, बाईस हजार छह सौ पच्चीस में एक हजार जोड़ें तेईस हजार छह सौ पच्चीस, पाँच सौ जोड़ें चौबीस हजार एक सौ पच्चीस, पच्चीस हजार एक सौ पच्चीस, पच्चीस हजार नौ सौ पच्चीस, पैंसठ हजार नौ सौ पच्चीस में से माइनस कर रहे हैं हम पच्चीस हजार नौ सौ पच्चीस, बचता है कितना, ये तो तीन जीरो एज it is आ गए, पैंसठ में से पच्चीस गए आपका बचता है चालीस हजार। तो अब नेट प्रॉफिट आपका आ रहा है चालीस हजार, इसे आपको करना है फाइव परसेंट। तो भाई बता दीजिए चालीस हजार का पाँच परसेंट कितना आ गया, चालीस हजार का दस परसेंट आता है चार हजार, पाँच परसेंट हो गया दो हजार। तो ऑटोमेटिकली जब ये चालीस था उसमें से दो हज़ार अगर कमीशन दे दिया तो नेट प्रॉफिट आपका बच जाएगा अड़तीस हज़ार का। बताइए किस किस को समझ आया ये पूरा कैलकुलेशन? बड़ा ही इंटरेस्टिंग, बड़ा ही मज़ेदार सा कैलकुलेशन है। Anyone who has a problem एक बार बता दीजिए, मैं दोबारा इसको कह देता हूँ, मुझे लग रहा है इसको एक बार दोबारा बता देता हूँ।
बात यह है, हमें कहा गया 5% ऑफ नेट प्रॉफिट्स, तो पहली बात net profit before his commission निकाल लें कि कमीशन से पहले नेट प्रॉफिट आ कितना रहा है। टोटल है आपका क्रेडिट साइड 65,925, वो हमने लिख दिया यहाँ पे 65,925। हमने टोटल करा डेबिट्स का बाकी बिफोर his commission, यहां से पहले तक का टोटल कर लीजिए, वो आता है 16,725, 3,100 यानी 19,825, उसमें दो, दो सौ जोड़े तो 2025 मतलब 20,025, 21,025, 22,625, 22,625 में 1,500 हमने जोड़े तो आया 23, 24,125 और उसमें जोड़ा 1,800 तो 25,925 हमारे पास टोटल आया up to this point. 65,925 में से 25,925 माइनस करें तो बचते हैं आपके 40,000, यानी इन दोनों का टोटल आना चाहिए 40,000। अब 40,000 का 5% आपको कमीशन देना था, हमने वो यहाँ कैलकुलेट करा which comes to 2,000, simple calculation. 40,000 का 10% 4,000, 4,000 का आधा हो गया 2,000, तो 5% हमने निकाल के बता दिया कि भैया 2,000 तो तुम्हारा कमीशन आ रहा है मैनेजर्स का। अब ये manager commission is not paid, तो it is payable, it will be shown in the balance sheet. बच जाता है 38,000 net profit which will be added to the capital in the balance sheet. तो यहां तक हमारा P and L, trading and P and L हमारा कंप्लीट हो गया। अब हम आते हैं अपने बैलेंस शीट के आइटम्स पे। तो बैलेंस शीट के आइटम्स की अगर बात करें तो first we'll move to the credit side items. Credit side यानी कि लायबिलिटीज वाले जो आइटम है, लायबिलिटीज वाले आइटम आपके पास बहुत ही नॉर्मल थे। We have bank, we have creditors, हमारे पास है आउटस्टैंडिंग वेजेस, और इसके अलावा हमारे पास I think सिर्फ और सिर्फ आ, दो आइटम्स और आ रहे होंगे। एक तो अभी जो हमने निकाला है managers commission payable, what else do we have, managers commission payable and loan on mortgage, एक चीज ये भी आ गई। अदर देन that एक जो आएगा item that would be simply your capital. अब कैपिटल के साथ काफी कुछ है यहां पे, पहले आपको नेट प्रॉफिट ऐड करना है जो कि हम जानते हैं, अभी हम भी हमने निकाला है इट्स 38,000, और उसमें से लेस कर देना है आपको जो गिफ्ट टू वाइफ यानी ड्राइंग्स हैं आपकी, ये आपको माइनस कर देनी है। जो नेट रिजल्ट आएगा उसे हम कैपिटल के रूप में यहां लिख देंगे। चलते हैं जरा फटाफट से अपने वापस से ट्रायल बैलेंस पे। ये रहा जी, आपके पास है बैंक है आपका 12,220, क्रेडिटर्स 39,535, 12,220 और 39,535। आइए 12,220, and 39,535. Managers commission payable we already know it is 2000. Outstanding wages हमें याद है 800 रुपए की, आउटस्टैंडिंग वेजेस 800 रुपए की आपकी आ रही थी। उसके अलावा और क्या रह जाता है हमारे पास? Can anyone tell me? We have loan on mortgage. Loan on mortgage अगर मुझे याद है तो 16,000 है, क्योंकि उस पर इंटरेस्ट हमने 1600 दिया था। देखो मॉर्टगेज इंटरेस्ट 1600, हाँ 16,000, बिल्कुल सही, क्या बात है, थोड़ी बहुत मेमोरी शार्प है हमारी भी, है ना। तो लोन ऑन मॉर्टगेज आ गया जी 16,000। अब बात आती है कैपिटल कितने की है, चलिए देखते हैं कैपिटल हमारे पास कितनी दी हुई है। The capital is given 81,800। Okay come on, 81,800, और वो भी देख लें, gift to wife, gift to wife is 2,500। So 81,800 plus 38,000 minus 2,500, 81,800 और 38,000 ऐड करा, माइनस कर रहे हैं हम 2,500, तो 81,800 और 38 टोटल आता है कितना? 81 एंड 38 इज 119। 81 और 38 एक उन्नीस, यानी 1,19,800, उसमें से 2,500 जाने हैं, तो 800 में से 500 गए 300, और एक उन्नीस में से 2 गए तो 117। Is that what the capital is coming to? 1,17,300 की कैपिटल। और हमारे पास अगर बाकी चीज़ें देखें, बारह दो सौ बीस, thirty nine five thirty five, eight hundred, दो हज़ार, सोलह हज़ार, इसका टोटल कर लें ज़रा। Twelve two twenty, thirty nine five thirty five, that comes to 12 और 39 51, 51, 5 और 2 7, 3 और 2 5 और 5, तो कितना हो गया 51 755, 51 755 प्लस 800, 51 755 प्लस 800 हो गया 52 555, 52 555 और 18, 52 में 18 जोड़े तो 70, सत्तर हजार five fifty five, seventy thousand five hundred and fifty five and one seventeen three hundred, five fifty five और 300 बिकम्स 855, ठीक है, 117 and that was 70, 117 and 70 is 187। तो भाई 187 855 का हमारा बैलेंस शीट का टोटल आ रहा है, 187 855। तो अब यही यहाँ पे अभी अजम्पशन बेसिस पे लिखना तो पड़ेगा ही, क्योंकि बैलेंस शीट है, दोनों साइड का टोटल बराबर ही आना चाहिए प्रिज्यूमेबली। आगे देखते हैं, इस साइड की बात करें, will move to the assets. Assets में हमारे पास सबसे पहले क्या है, यहाँ बैंक है, तो यहाँ पे आपने एक चीज देखी थी, वी हैड पेटी कैश। भाई पेटी कैश है, बहुत ही कम कैश था हमारे पास, दुख भरी कहानी थी, बट जो भी है अब लिखना तो पड़ेगा। पेटी कैश यू हैव 175। फिर आपके पास डेटर्स हैं कितने, 36,400, जी नहीं, उसमें से 6,400 पहले कम करें और फिर 1,500 का प्रोविजन भी कम करा, ठीक है जी। तो पेटी कैश आपने लिख दिया इट इज 175, एक सौ पिछहत्तर रुपए। देन वी हैव डेटर्स। अब डेटर्स के साथ तो बहुत ही अच्छा कैलकुलेशन यहाँ पे कर लेते हैं। वी हैव 36,400, इसमें से माइनस करेंगे अप्रूवल बेसिस पहले, वो आता है जी 6400। बचे कितने? 30,000। इसमें से माइनस कर देंगे provision for bad debts at the rate 5%, वो आता है जी 1500। 30,000 में से 1,000 गया उनतीस, उनतीस में से 500 गए, बचे 28,500 रुपए। आगे, इसके आगे और क्या है आपके पास? इसके आगे आपके पास है you have closing stock. Closing stock बड़ी मजेदार गाथा, हमने पीछे देखा था 20,000 का था और उसमें 5,000 जो लागत थी अप्रूवल बेसिस वाली वो जोड़ी, क्लोजिंग स्टॉक आया 25 का। We have commission paid in advance, याद आ रहा है? 1000 का कमीशन था और उसमें हमने बोला था कि भाई 400 का कमीशन हमने एक्स्ट्रा पे कर दिया है, वो यहां आ गया। और क्या है? वी हैव इन्वेस्टमेंट्स, इन्वेस्टमेंट्स हैं हमारे पास 8,500 के। और सर फर्नीचर है, कितने का था याद आ रहा है? जी सर बिल्कुल याद आ रहा है, फर्नीचर 8,000 का होना था लेकिन उसमें से 10% 800 कम करके 7,200 का फर्नीचर बोला था। वी हैव लूज टूल्स, कितने का है सर? लूज टूल्स वैसे तो 5,000 का है, उसमें से डेप्रिसिएशन आपने बोला 1/5 हमें माइनस करना है, तो वो 1,000 हम यहां कम कर देते हैं, तो बच जाता है कितने का सर? ये बच जाता है हमारे पास 4,000 की वैल्यू, ठीक। और इसके अलावा और हमारे पास क्या है बताइए? अब उसके बाद तो जो भी है वो सारे डायरेक्ट असेट्स ही थे। We had plant, we had leasehold property, we had patents. Plant है, लीज होल्ड प्रॉपर्टी है, पेटेंट्स है, और क्या है सर? ये भी तो था, आपने बताया था हमें सस्पेंस अकाउंट 2080 का। तो चलिए देखते हैं प्लांट कितने का है, आ जाइए पीछे चलें, हम आ गए हैं अपने, जी हाँ ये रहा 8,500। प्लांट है 60,000, लीज होल्ड प्रॉपर्टी 50,000, पेटेंट 2,000 और 2080, 60 50 2 और 280, 60 50, प्लांट है 60,000 का, ये है 50,000 की, पेटेंट्स हैं 2,000 के और सस्पेंस अकाउंट है 2080 का। आइए जरा टोटल लगा लें कितना कितना आता है भाई। अट्ठाईस छह सौ पिछहत्तर, पहली बात तो ये हो गई अट्ठाईस छह सौ पिछहत्तर और चार सौ कितना? उनतीस पिछहत्तर, उनतीस पिछहत्तर और पच्चीस हजार, उनतीस और पच्चीस, fifty four seventy five, fifty four thousand seventy five में पाँच सौ जोड़ा, fifty four five seventy five, fifty four five seventy five में एट जोड़ा, sixty two five seventy five, sixty two five seventy five, sixty nine five seventy five, sixty nine seven seventy five, seventy three seven seventy five, seventy three seven seventy five, one thirty three seven seventy five, one eighty three seven seventy five, one eighty five कितना? Seven seventy five, one eighty seven, seven seventy five में अस्सी जोड़ा, one eighty seven, eight fifty five. Correct answer हमारे सामने है। Absolutely perfectly created trial balance से सीधा सीधा हमने उठा के रख दिया अपना भाई क्या ट्रेडिंग बनाया, प्रॉफिट एंड लॉस बनाया और अब आपके सामने पूरी की पूरी बैलेंस शीट बना दी, विच इज परफेक्टली क्रिएटेड। पूरी बैलेंस शीट एकदम एक्यूरेटली क्रिएटेड है क्योंकि बैलेंस शीट के दोनों साइड हमारे मैच कर रहे हैं। तो अब देखा ये जो खुशी, जो मुस्कान, जो चमक आपको मेरे चेहरे पे दिख रही है वो क्यों है? Because like I said, the biggest excitement in the life of a commerce student, the first and foremost excitement जो आपकी लाइफ में आता है वो तब आता है कि जब आपने बैलेंस शीट मैच करवा दी, कि आपने सब कुछ करा। क्वेश्चन कोई ऐसा उठाएँ जहां पे आपके पास बस ट्रांजैक्शंस दिए थे, कुछ ट्रांजैक्शंस थे, वहां से हमने क्या करा, हमने अपनी जर्नल बनाई, हमने अपने लेजर बनाए, वहां से हम ट्रायल बैलेंस तक पहुंचे, ट्रायल बैलेंस से हम अपने ट्रेडिंग पी एंड एल तक आए, ट्रेडिंग पी एंड एल से then we moved on ahead with the adjustments. हम एडजस्टमेंट्स करते करते पूरा बैलेंस शीट तक क्रिएट करें। बैलेंस शीट जब चल के आके इस तरीके से इतने प्यार से मैच हो जाती है तो जो खुशी होती है उसका कोई मुकाबला नहीं है, कोई मुकाबला नहीं। और ये आप अभी चाहे तो प्रैक्टिस करके भी देख लीजिएगा। ये एक क्वेश्चन है, दोबारा से इसको खुद अपने बेसिस पे, अपने बलबूते इसको ट्राई करने की कोशिश कीजिएगा। इसी तरह के और भी क्वेश्चंस आपको मिलते रहेंगे। आपके पास बुक्स जो हैं उन बुक्स में इस तरह के काफ़ी सारे क्वेश्चंस अवेलेबल हैं। You have solved illustrations, you have practical questions as well, दोनों ट्राई करिएगा because like I said, practice makes a person perfect. तो जितना ज़्यादा प्रैक्टिस करते जाएंगे उतना ज़्यादा परफेक्शन इस सब्जेक्ट में आप लोग अचीव करते जाएंगे, यकीन मानिएगा। ठीक है, चलिए अब क्वेश्चन वन तो हमने कर लिया, तो अब बढ़ चलते हैं क्वेश्चन टू पे, क्योंकि जैसा मैंने आपको कहा था this is practice questions part one. तो Practice Questions Part 1 में बात यह आती है कि भाई एक ही क्वेश्चन थोड़ी लेके आएंगे, दो तीन क्वेश्चंस आपके लिए लेके आने थे, दो क्वेश्चन तो मैं लेके ही आया हूं आज। आगे और भी क्वेश्चंस आएंगे based on the same concepts, but अभी के लिए हम बात कर रहे हैं एक क्वेश्चन ऐसा जहां आपको जर्नल एंट्रीज देनी है following adjustments in the final accounts. तो एडजस्टमेंट्स आपके सामने हैं, हमें जर्नल एंट्रीज देनी है। एडजस्टमेंट पहला हो गया आपका क्लोजिंग स्टॉक है अस्सी हजार का, मार्केट वैल्यू आपकी आ रही है क्या, एक लाख रुपए। Does that matter? How does that matter? This is NRV, this is the cost. किस पे रिकॉर्ड करें? ए एस टू याद कीजिएगा, accounting standard two which says valuation of inventory.
Is to be done at cost और एनआरवी which ever is less. दोनों में से क्या कम है? दोनों में से कम है सर जी कॉस्ट। तो हम जरा कॉस्ट पे वैल्यूएशन कर लें। क्लोजिंग स्टॉक की हमें एंट्री क्या करनी होती है, सबसे पहले तो मुझे ये बता दीजिए। First entry would be what? Closing stock account debit, क्योंकि ट्रेडिंग अकाउंट के कहां क्रेडिट साइड पे हमें इसे दिखाना है, तो क्लोजिंग स्टॉक अकाउंट हम कर देते हैं डेबिट टू। दूसरी एंट्री क्या होती है सर? दूसरी एंट्री ऑटोमेटिक आ जाएगी ना यहाँ पे ट्रेडिंग अकाउंट, क्योंकि क्लोजिंग स्टॉक को उठा के रखना है ट्रेडिंग अकाउंट में। वैल्यूएशन क्या होगा? 80,000, कॉस्ट और NRV whichever is less, which is less, the cost is less, तो हमने कर दिया। ये हो गई हमारी ट्रांसफर वाली एंट्री। एंट्री के नीचे हमने लाइन बना दी है अपनी, क्योंकि अब इसके बाद हमें इस पेज पे करनी है entry number 2। Let's do entry number 2। Entry number 2 हमसे क्या कहता है? आउटस्टैंडिंग सैलरीज रुपीज 21,000, क्या हो जाएगी इसकी एंट्री? सर सैलरीज बढ़ानी है, आउटस्टैंडिंग है, salaries are expenses, expenses increase करने होते हैं, हम डेबिट करते हैं। आउटस्टैंडिंग सैलरी क्या हो गई है आपके लिए? Sir outstanding salary now becomes a creditor for us, representative account हो जाता है ये। Representative personal account becomes a creditor कि भाई ये 21,000 जो रुपए हैं अगले साल में हर हाल में इसे पे कर दिया जाना चाहिए within the next 12 months, so this becomes a creditor for us, बना दिया इसे हमने creditor. Third point is insurance premium amounting to 10,000 paid in advance. Advance में इंश्योरेंस प्रीमियम हमने दे दिया है। एडवांस में इंश्योरेंस प्रीमियम जो पे किया है क्या है वो आपके लिए? वो तो असेट है। दिक्कत क्या है, खर्चा जो इस साल का होना चाहिए था वो 10,000 से बढ़ा हुआ आ रहा है। इंश्योरेंस प्रीमियम मान लीजिए 20,000 आपने पे करा है, उसमें से 10,000 इस साल का है, 10,000 अगले साल का है। तो जो अगले साल का है उसका अगले साल में हिसाब देखेंगे, इस साल में उसे क्यों मैं अपने खर्चे के रूप में मानूं? याद कीजिए मैचिंग कॉन्सेप्ट क्या कहता था, रेवेन्यू अर्न करने के लिए किए गए खर्चे और खर्चे ऐसे जो इस पीरियड से रिलेट करते हों उन्हें ही हम रिकॉर्ड करेंगे। Doesn't matter whether they have been paid, what matters is whether they should have been paid और नॉट. क्या ये खर्चा कर दिया जाना चाहिए था, वो ज्यादा इंपॉर्टेंट है मेरे लिए। इंश्योरेंस प्रीमियम जितना भी मेरा था उसमें से 10,000 अगले पीरियड का है, वो मैंने अभी पे कर दिया है, तो मुझे अपने इंश्योरेंस प्रीमियम का जो खर्चा है उसे पहली बात तो कम करके दिखाना होगा। The first thing that I need to do is insurance के खर्चे को कम दिखाना है, and insurance paid in advance becomes an asset for me. तो इंश्योरेंस पेड इन एडवांस हम यहां लिख देते हैं, insurance paid in advance account debit. कौन सा खर्चा इससे कम होगा? इंश्योरेंस प्रीमियम। तो यहां पे हम लिख देते हैं टू इंश्योरेंस प्रीमियम अकाउंट। दस हजार रुपए की बात आ रही है, ये दस हजार रुपए हम यहां पे कम करके दिखा रहे हैं कि हाँ जो दस हजार हमें मिले हैं वो इस साल के नहीं हैं, मिले क्या हैं, पे किए हैं, they do not belong to this year, तो हम इसको अभी यहां से रिड्यूस करके दिखाएं। इसके बाद हमें जहां तक बोला गया है छह हजार का रेंट रिसीव्ड है related to next accounting period. भाई हम कोई चीज किराए पे देते हैं, जमीन किराए पे देते हैं, घर किराए पे देते हैं, व्हीकल किराए पे देते हैं, व्हाटएवर जो भी है रेंट रिसीव होना है हमें, उसमें से बताया जा रहा है जी छह हजार का रेंट अगले साल से रिलेटेड है। गड़बड़ हो गई थोड़ी सी, रेंट अगले साल से रिलेटेड है, रेंट आपके लिए इनकम है। पहली बात तो ये छह हजार आपको इस साल मिलने नहीं चाहिए थे। आप पहला काम क्या करें, जो अपनी इनकम है, जो रेवेन्यू है, रेंट अकाउंट को थोड़ा सा कम कीजिएगा छः हज़ार रुपये से। तो रेंट रेवेन्यू है, रेवेन्यू को कम करना है, हमने डेबिट किया। एंड यहाँ पे क्या क्रिएट हो जाता है, यहाँ पे क्रिएट हो जाता है rent received in advance account. ठीक है, ये क्या हुआ, this becomes a liability, क्योंकि भैया रेंट मिल गया है तो रेंट रिलेटेड जो सर्विसेज हैं ये अब अगले फाइनेंशियल ईयर में तत्काल प्रभाव से प्रायोरिटी बेसिस पे प्रोवाइड करनी होंगी या नहीं होंगी, तो ये अपने आप आपके लिए लायबिलिटी के रूप में क्रिएट हो गया ना। तो ठीक है, लायबिलिटी हमने भी बना दी, यहाँ पे लायबिलिटी है, इंक्रीज हो रही है, क्रेडिट कर देंगे। We move to the last two points. Point number five, commission accrued but not received during the accounting year, पंद्रह सौ अक्रूड बट not received, मिल जानी चाहिए थी, मिली नहीं है। कमीशन अगेन क्या है, कमीशन रिसीव्ड है, अक्रूड बट not received, यानी कमीशन आपको जितना मिला उसमें पंद्रह सौ कम मिला है, वो मिल जाएगा। तो ये जो कमीशन अक्रूड है या अक्रूड कमीशन की बात करें, this becomes an asset. Asset है, आज तक नहीं था, अब मिलेगा, तो इंक्रीज हो रहा है मतलब डेबिट हो जाएगा और इससे आपकी रेवेन्यू भी बढ़ेगी, कमीशन रिसीव्ड, तो वो क्रेडिट भी हो जाएगी। चलिए तो बात करें सबसे पहले point number five, what do we have? We have accrued commission, accrued commission account debit to commission received account. आप बोल रहे हैं पंद्रह सौ का कमीशन ऐसा है जो मिल जाना चाहिए था लेकिन मिला नहीं है, हमने उसे यहां मेंशन कर दिया। अब आपने नोटिस किया होगा पॉइंट नंबर सिक्स के लिए मैंने थोड़ी जगह ज्यादा ली है because point number six is related to abnormal loss. अगर आप देखेंगे पॉइंट नंबर सिक्स कहता है बीस हजार की लागत के goods destroyed by fire, insurance company admitted fifteen thousand claim only. तो क्या किया जाए? सीधी सीधी बात, एक एंट्री कर देते हैं हम इसकी। वैसे आप करते तो दो एंट्री होती, loss by fire to purchases पहला 20,000 से, और उसके बाद इंश्योरेंस कंपनी वाली आप एंट्री करते हैं तो insurance company P and L to loss by fire. ये दो एंट्री हम कर सकते हैं, मुझे कोई एतराज़ नहीं, हम वही दो एंट्री कर देते हैं, मुझे किसी तरह का कोई प्रॉब्लम नहीं होने वाला है। Let us do the two entries that we have discussed और जो हमने पढ़ी हैं या जो हमने समझी हैं। तो 20,000 से सबसे पहले लॉस बाय फायर यानी परचेजेस को कम किया जाए, तो loss by fire because it is a loss, हम यहाँ पे करते हैं loss by fire account debit, और इससे होता क्या है, आपकी परचेजेस कम होने का काम हो गया। तो हमने यहाँ पे एक एंट्री कर दी to purchases account, the amount comes to 20,000, क्योंकि जो गुड्स डिस्ट्रॉय हुए हैं उनका कॉस्ट 20,000 है, तो हमने वो काम यहाँ पे कर दिया। इसके अलावा एक एंट्री और सिक्स्थ का ही सेकेंड पार्ट आ जाती है, इसीलिए सिक्स्थ ही लिख रहा हूँ, तो मतलब सिक्स्थ के नीचे ऐसे ही लिख रहे हैं। अब क्या करें हम, हम करते हैं जी इंश्योरेंस कंपनी को ड्यू। इंश्योरेंस कंपनी जो है हमारी, उसको ज़रा हम अपना डेटर बना लेते हैं। इंश्योरेंस कंपनी लॉस हो ही रहा है हमें, वो कैसे है वो अभी देखा जाएगा। P and L account debit कर लेते हैं and we have to loss by fire account. अब टेक्निकली हम ये कर सकते थे insurance company debit, P and L debit to purchases, that could have been done, कोई दिक्कत नहीं था। इंश्योरेंस ने सिर्फ इसमें से 15,000 का ही क्लेम लिया है, हमारा टोटल जो लॉस बाय फायर है वो 20,000 है, तो हम यहाँ पे 5,000 अपना पी एंड एल के रूप में दिखा सकते हैं, लॉस के रूप में, पी एंड एल नहीं, लॉस के रूप में हमारा 5,000 का अमाउंट आ रहा है। ठीक है जी, तो उम्मीद करता हूं आज के सेशन में आप लोगों को अभी तक जितने भी एडजस्टमेंट्स हमने बताए हैं, पढ़ाए हैं, सिखाए हैं, उसमें से काफ़ी सारे एडजस्टमेंट्स अगर देखें तो आज के, अ, सेशन में हम लोगों ने कवर भी करे, whether it be through the question that we did, जो हमने इससे पहले क्वेश्चन करा था वो क्वेश्चन उठा लें, या जो अभी हमने ये वाला क्वेश्चन करा है तो उसके थ्रू भी आप लोगों के काफ़ी सारे एडजस्टमेंट्स तो यहाँ पे ट्रीट हो गए। Prepaid expense, outstanding expense, prepaid income, मतलब अनअर्न्ड इनकम, अक्रूड इनकम, वो देख लिया हमने, हमने एबनॉर्मल लॉस भी यहाँ पे देखा है, और अगर हम बात करें तो हमने क्लोजिंग स्टॉक का ट्रीटमेंट देख लिया। तो ये सारे ट्रीटमेंट हम देखे। पीछे अगर आप बात करें तो मैनेजर्स कमीशन हमने देखा, हमने प्रोविजन फॉर बैड डेब्ट्स देखा, हमने वहाँ पे, अ, सेल ऑन अप्रूवल बेसिस का ट्रीटमेंट देखा, हमने ये भी देखा कि उसके अलावा जो ट्रीटमेंट्स नॉर्मली होते हैं अगर ट्रायल बैलेंस में ऑलरेडी एग्जिस्ट कर रहे हैं तो उनका क्या एडजस्टमेंट हमें करना होता है, किस तरह से उन्हें डिपिक्ट करना होगा in our trading P and L and the balance sheet. तो उम्मीद करता हूं आज के सेशन में आप लोगों को मज़ा भी बहुत आया होगा और बहुत कुछ सीखने को भी मिला होगा। तो Practice Questions Part 1 का जो हमारा सेशन है वो तो अब यहाँ होता है जी ओवर।
बात करें तो लेके आते हैं जैसा हम हमेशा आप लोगों के लिए थोड़ा सा मोटिवेशन। तो मोटिवेशन के रूप में you have Wayne Dyer's quotation today which says if you change the way you look at things the things you look at change. कहने का मतलब जो हम हमेशा आप लोगों को समझाया भी करते थे, पहले भी मैं एक चीज़ बोलता था कि नज़रिया बदलिए नज़ारे बदल जाएंगे, ये बिल्कुल उसी चीज़ के लिए एकदम परफेक्टली फिट होता है कि change the way that you start looking at things और that you normally look at things. उस तरीके से अगर आप सिचुएशंस को भी देखना शुरू करेंगे कि एक सिचुएशन आपके सामने आपको लगता है it is quite a difficult situation, इसमें कुछ बदला नहीं जा सकता, इसके लिए मैं कुछ कर नहीं पा रहा, तो थोड़ा सा अपनी सोच को बदलिए, थोड़ा सा अपने नज़रिए को बदलिए और आप पाएंगे कि even a difficult situation has some solution. कई बार ऐसा होता है कि आप एक सिचुएशन को बहुत ही क्लोजली देख रहे होते हैं, उसको एक बर्ड्स आई व्यू देके देखिएगा, यानी जैसे चिड़िया उड़ती है इतनी ऊंचाई से काफ़ी सारी चीज़ें देखती हैं, तो जब आप उसको एक बर्ड्स आई व्यू देते हैं, एक हाइट से उसको एनालाइज करते हैं, तो आपको पता चलता है कि अरे हाँ बात तो सही है, यहाँ पे प्रॉब्लम थी और यहाँ उसका सोल्यूशन, बस फोकस हमारा प्रॉब्लम की तरफ ही जा रहा था, सोल्यूशन की तरफ हमने कुछ देखा ही नहीं था। ठीक है, तो विद that being said, जैसा कि मैं कहता हूं हमेशा कि इन मोटिवेशंस को अपने रियल लाइफ में भी एप्लीकेशन करके देखिएगा, तो प्रॉब्लम्स आपके सामने हैं, प्रॉब्लम्स आपके पास हैं, बस उसको थोड़ा सा हाइट से चेकआउट कीजिएगा, एक अलग नज़रिए से देखिएगा, एक अलग व्यू पॉइंट से देखिएगा, you will find the solution soon enough. With that being said, अभी का सेशन यहीं एंड करने की बारी आ गई है। मिलेंगे आप लोगों से बहुत जल्द with our practice questions part 2, जो कि आपकी कल ही क्लास होने वाली है। कल शाम 7 बजे जो सेशन होगा वहां पे Practice Questions Part 2 आप लोगों के लिए मैं लेके आऊंगा, तो जुड़े रहिएगा हमारे साथ। सबसे पहले तो कि इस क्लास के लिए आप कल शाम 7 बजे ज़रूर जुड़िएगा। और अब जैसा कि मैं हमेशा आप लोगों से कहता हूं, आज की क्लास में मेरे साथ जुड़ने के लिए बहुत बहुत तहे दिल से आप सभी का शुक्रिया। और मिलूंगा मैं आप लोगों से बहुत जल्द। जैसा मैंने कहा कल ही हमारा नेक्स्ट सेशन होने वाला है। आज आप लोगों ने Practice Questions Part 1 देखा, कल आप लोगों के लिए लेके आएंगे Practice Questions Part 2, another interesting session. उम्मीद करता हूं आपको आज के सेशन में मजा आया, कल के सेशन में और ज्यादा मजा आएगा। That is our easily promise. ठीक है, विद that being said, जैसा मैं हमेशा कहता हूं, एक काम प्रैक्टिस करते रहिएगा, रिवाइज करते रहिएगा, अपनी प्यारी मुस्कान बिखेरते रहिएगा। तीन काम हो गए एक्चुअली, बट कोई बात नहीं, आप मल्टीटास्किंग लोग हैं, ये कर लेंगे, मुझे पूरा भरोसा है। आज के सेशन को यहीं रोकते हुए अभी आप लोगों से कहना चाहूंगा यही कि ध्यान रखिए अपना, अपनों का और अपनी सेहत का। This is me your accountancy mentor, first of all saying good night, शुभ रात्रि, शब्बा खैर। और जैसा मैं आप लोगों से हमेशा कहता हूं वो है क्या कि मिलेंगे अगले सेशन में, तब तक के लिए tata, bye bye and love you all. ठीक है, चलिए मिलते हैं।